हम लोग करेंगे सवाल नंबर पाँच। एक घनाकार बक्से की एक भुजा की लंबाई एक मीटर तीस सेंटीमीटर है, यानी कि एक मीटर तीस सेंटीमीटर। इसका मतलब हो गया एक सौ तीस सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं तो ये आपका हो जाएगा सौ सेंटीमीटर प्लस तीस सेंटीमीटर बराबर एक सौ तीस सेंटीमीटर। ये आपकी भुजा निकल आई घन की। और अगर एक भुजा 130 है, एक भुजा 130 सेंटीमीटर है तो सभी भुजाएँ 130 सेंटीमीटर होंगी। तो घन का क्या पूछा है हमसे? संपूर्ण पृष्ठ यानी कि टोटल सरफेस एरिया। संपूर्ण पृष्ठ यानी अंग्रेजी में टोटल सरफेस एरिया, शॉर्ट में हम TSA लिख सकते हैं। जो फार्मूला होता है वो होता है सिक्स ए स्क्वायर। यहाँ पे ए भुजा होती है तो ए की जगह हम लिखेंगे 130 का स्क्वायर। स्क्वायर मतलब हम इसको दो बार गुणा कर सकते हैं, बराबर छः गुणा एक सौ तीस का अगर एक सौ तीस में गुणा करेंगे तो आएगा सोलह नौ सौ, और सोलह नौ सौ का जब इस छः में गुणा होगा तो आएगा एक सौ एक चार सौ सेंटीमीटर में है, तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपका उत्तर होगा। अब हम लोग करेंगे सवाल नंबर छः। रहीम का एक कमरा जिसकी लंबाई साढ़े तीन मीटर है, चौड़ाई तीन मीटर है और जो ऊंचाई है वो भी तीन मीटर है। तो चार, तो बच्चों हमें इस सवाल में हमें एरिया निकालना है, लेकिन ध्यान रहे हमें संपूर्ण प्रश्न नहीं निकालना है, क्योंकि जो सफ़ेदी पूछी है वो हमसे सिर्फ चार दीवारों की पूछी है, यानी कि चारों दीवारें होंगी उन्हीं पे सफ़ेदी होगी, फर्श और जो छत होगी उसको हम नहीं लेंगे। तो चार दीवारों का जो क्षेत्रफल होता है उसका फार्मूला होता है two H L plus B. तो दो गुणा तीन, लंबाई की जगह हम रखेंगे तीन पॉइंट पाँच प्लस चौड़ाई जगह रखेंगे तीन, तो ये तो हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव। तो, तो इसका हम इससे गुणा करेंगे तो उत्तर आएगा थर्टी नाइन। ये तो हमारा मीटर स्क्वायर में उत्तर आएगा, ये हमारा चारों दीवारों का एरिया आ गया। अब हमें ये देखना कि अगर हमारे एक मीटर स्क्वायर में पंद्रह रुपये खर्च हो रहे हैं तो उनतालीस मीटर स्क्वायर में कितने खर्च होंगे। बहुत ही सरल है, पंद्रह का उनतालीस में गुणा हो जाएगा। जब पंद्रह का उनतालीस में गुणा हो जाएगा तो उत्तर आएगा आपका पाँच सौ पिचासी, और ये रुपए में आएगा क्योंकि हमसे रुपए पूछे हुए हैं। तो पाँच सौ पचासी रुपये खर्च होंगे जब हम चारों दीवारों में सफ़ेदी करवाएंगे। हम लोग सवाल करेंगे सवाल नंबर सात। एक घनाकार डिब्बा दिया है, यानी कि एक घन के आकार का डिब्बा दिया है जिसकी एक भुजा में दे रखी है दस सेंटीमीटर, ठीक है, और दूसरा घनाभ दिया है, दूसरा घनाभ दिया है जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई हमें दे रखी है बारह पॉइंट पाँच लंबाई है, चौड़ाई है दस सेंटीमीटर, यानी ये जो है ये दी है दस सेंटीमीटर और जो ऊंचाई है वो हमें दी है आठ सेंटीमीटर। तो हमसे इस सवाल में पूछा है कि किस डिब्बे का पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है और कितना अधिक है। तो पूछ रहे हैं इसका एरिया ज़्यादा है, मतलब इसका सरफेस एरिया ज़्यादा है कि जो घनाभ है उसका एरिया ज़्यादा है। तो चलिए निकाल के देख लेते हैं, जिसका ज़्यादा होगा वो अपने आप पता चल जाएगा। तो पहले हम इसका निकालते हैं घन का। घन का होता है सिक्स ए स्क्वायर, छः गुणा दस गुणा दस, ए की जगह हमने दस रखा है, तो छः गुणा सौ बराबर छः सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो आ गया घन का। अब हमें निकालना है घनाभ का। घनाभ का होता है दो L B plus B H plus L H. दो लंबाई हम रखेंगे बारह पॉइंट पाँच गुणा चौड़ाई रखेंगे दस प्लस चौड़ाई रखेंगे दस गुणा आठ प्लस बारह पॉइंट पाँच गुणा आठ। अब हमें सीधा सीधा गुणा कर देना है, तो ये आएगा बारह पॉइंट पाँच गुणा दस, ये एक सौ पच्चीस आएगा, दस अट्ठे अस्सी आ जाएगा, प्लस बारह पॉइंट पाँच गुणा आठ, ये आएगा आपका सौ। तो ये उत्तर आएगा आपका एक सौ पच्चीस प्लस एक सौ अस्सी, एक सौ पच्चीस प्लस एक सौ अस्सी हो जाएगा तीन सौ पाँच। तीन सौ पाँच का दो में गुणा होगा तो आएगा आपका छः सौ दस सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आ गया हमारा घनाभ का। तो घन का हमने निकाला था 600, ये है 610, तो घनाभ का ज़्यादा है। जो सवाल पूछा है घनाभ का ज़्यादा है, और कितना ज़्यादा है, 10 ज़्यादा है, क्योंकि घन का है 600 और घनाभ का है 610, तो घनाभ का ज़्यादा है और 10 सेंटीमीटर स्क्वायर ज़्यादा है। यही आपका उत्तर होगा। हम लोग करेंगे सवाल नंबर आठ। प्रदीप को मिठाइयाँ पैक कराने के लिए गत्ते के घनाभ के आकार के 200 डिब्बे बनवाने डब्बे बनवाने 200, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दे रखी है। यदि गत्ते का मूल्य चालीस रुपये प्रति वर्ग मीटर है तो डब्बे बनवाने की कुल कीमत ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो हमें सरफेस एरिया निकालना पड़ेगा डब्बों का कि एक डब्बे का सरफेस एरिया कितना है। एक बॉक्स का सरफेस एरिया फार्मूला लगाएंगे two L B plus B H plus L H. लंबाई की जगह रखेंगे हम लोग पच्चीस, चौड़ाई की जगह रखेंगे बीस, प्लस चौड़ाई की जगह बीस, ऊंचाई की जगह पाँच, प्लस लंबाई की जगह रखेंगे हम लोग पच्चीस, ऊंचाई की जगह रखेंगे पाँच। तो ये हम लोग ब्रैकेट में कर लेंगे जिससे हमें आसानी हो सवाल करने में। तो पच्चीस दूनी पचास, ये आ गया आपका पाँच सौ, प्लस ये आ जाएगा, ये आ जाएगा सौ, प्लस ये आ जाएगा एक सौ पच्चीस। तो यहाँ पे ये आ जाएगा आपका सात सौ पच्चीस। सात सौ पच्चीस का जब दो में गुणा होगा तो आएगा चौदह सौ पचास। ये आपका आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो ये एक डिब्बे का टोटल सरफेस एरिया हमने निकाल लिया है चौदह सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। तो 200 बॉक्स का कितना निकल आएगा? 200 का गुणा हो जाएगा 1450 गुणा 200 बराबर आ जाएगा आपका दो लाख नब्बे हज़ार। दो लाख नब्बे हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर। ये जो आपने निकाला है ये 200 डब्बों का सरफेस एरिया है। अब हमसे पूछा है इन्होंने, हमने यहाँ पे जो एरिया निकाला है 200 डब्बों का वो सेंटीमीटर स्क्वायर में निकाला है, लेकिन सवाल में हमसे जब पूछा है कि जो हमें कीमत बतानी है वो वर्ग मीटर में बतानी है, तो हमने जो एरिया निकाला है इसको हमें मीटर में बदलना पड़ेगा। तो आपको पता होना चाहिए कि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, यानी कि एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होंगे। अब आप ये देखिए कि यहाँ पे ये सेंटीमीटर स्क्वायर है, सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब सेंटीमीटर गुणा सेंटीमीटर। तो हमें इस, तो चलिए दो लाख नब्बे हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर को हम मीटर में कन्वर्ट करते हैं। पहले दो लाख नब्बे हज़ार तो हमारा सेंटीमीटर स्क्वायर है। अब हमें इसको मीटर में बदलना है तो एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर होते हैं। हमारे पास तो सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसलिए हम इसमें एक बटा सौ से दो बार गुणा करेंगे। तो दो ज़ीरो और दो ज़ीरो टोटल हो गया चार ज़ीरो, तो एक दो तीन चार, हमारे पास बचेगा उनतीस मीटर स्क्वायर। ये हमारा मीटर स्क्वायर में उत्तर आ गया है। अब हमसे ये पूछा है कि चालीस रुपये खर्च हो रहा है एक मीटर स्क्वायर में, तो उनतीस मीटर स्क्वायर में कितना रुपया खर्च होगा? तो उनतीस गुणा चालीस, उनतीस गुणा चालीस बराबर आ जाएगा आपका ग्यारह सौ साठ रुपये, और यही आपका उत्तर होगा। ये थोड़ा दिमाग से लगाने वाला सवाल है, तो आप इसको बार-बार देख के समझिए इसको। यहाँ पे जो ट्रिक है वो यहाँ पे आपको थोड़ा कंफ्यूज कर सकती है कि दो लाख नब्बे हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर को हम मीटर में कैसे बदलें, मीटर स्क्वायर में कैसे बदलेंगे। तो यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर है, यानी कि दो बार सेंटीमीटर है, तो हमें दो बार मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा इसको।